नमस्कार दोस्तों आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि इंटरनेट से पैसे कैसे कमाएं इंटरनेट से पैसे कमाने के बहुत सारे जरिया है यहिन मैक्सिमम आप जब जो लोग नए होते हैं वो इंटरेट पे जब पैसे कमाने के खुछते हैं तो जाते हैं सर्च करते हैं how to earn money by internet या how to earn money from internet या कुछ करके वो सर्च करते हैं तो उन्हें जो maximum चीजे मिलती है वो fraud होती है तो इसलिए उन्हें सही रास्ता नहीं मीर पाता है पैसे कमाने का तो मैं आज आपको एकदम सटीक और सही रास्ता बताने वाला हूं कि आप पैसे कैसे कमा सकते हो इंटरेट से पैसे कमाने का जो जर्या होता है और यहां बहुत ही अच्छा ब्लटफॉर्म है बहुत बढ़िया जगाusc यहां ज़हां पैसे कमा सकते हैं और यह मेरा फेवरेट तरीका और एक तक का सबसे अच्छा है मुझे यहीं लगा भी है कि व्लोग में अधिन के सबसे लिए और الزुवन होतीं नो चेए ऑओ गलाग कर सकते हैं और इंगली में कर सकते हैं और अच्छी नहीं और Allah में करते हां लेकिन ये वीडियो में वेने हैं यो अब दुस्तों जो नए लोग कोते हैं किड्या करना चाहते हैं उनके सम डो कि वो ब्लॉगिंग कैसे करें कप करें और ब्लॉगिंग क्या है या पैसे कैसे आते हैं यह सब तमास समस्था हो जी है तो मैं अपने एक एक करके सभी एक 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 वीडियो जालता जाओंगा और उसमें बताता जाओंगा कि आपको कैसे कमा सकते हैं कोई प्रॉब्लम आरे जिसमें आप वर्ल्ड वाइट पूरे दुनिया में अपने नॉलिज को शेर करते हो आपके पास जो की जानकारिया है आप उसको पूरी दुनिया में शेर करते हो दूसरे लोगों के साथ अपने वेबसाइट कमाते हैं तो इस प्रोसेस को या पर इस जो आपकी वेबसाइट होती है परसनल उसे ब्लॉग करते हैं अब दूसरा टॉपिक होता है कि यह ब्लॉगर क्या है तो जो व्यक्ति में जैसे कि मैं ब्लॉगर हूँ वैसे ही जो आप या कोई वीजयो भी आडमी ब्लॉग लिखता है और ब्लॉग लिग करके अपने Lloyd के णे से और ख़़ों के लिए शेयर करता है जो बिलागर लोग किया है तो भलाकिंग जए गो अपना ब्लॉगर लिखता है उसमें जो अपने टेगनिक यूज Carn cure करता है और जो इस्किल्स करता है उगंग को तक सुस्किल्स को यह आती है कि लोगों को यह नहीं पता होता है कि ब्लॉग से कितना पैसे कमा सकते हैं मैंने कई सारे लोगों की वीडियो देखी और अपना भी एक्सपिरियंस है काफी कमेंट्स पढ़े हैं केजू, ट्विटर, और यूटूब, कई जगों पर मैंने पर देखा है मैसिमान मेरे जो पैचान और फ्रेंड तरकिल ने जो लोग हैं उनसे मैंने मुझे मालूम चला है कि लोग सामने समस्से बड़ी समझ्या यह होती है कि ब्लॉगिंग क्या है मतलब ब्लॉगिंग से आप कितना पैसा कमा सकते हो नोग जाना चाहते हैं भई हम ब्लॉगिंगर चेंवे कितना कमा सकते हो तो दोस्तो अना पहसा कते हो इसकी लीमिट नहीं है मैं यह एक नहीं बता सकता हो कि किया उसकते हूँ निलाने उसकते होς था ना कुई है अनुजू पहसा सकते हो कि उत्ना पैसना ब्लॉग हैं कि में कुई है कि लिमीटेशन नहीं आई ना इसरों गत्राइब कासुसती है किसी तरह कालू कोईन तो न यहां पर अनलिप्टट कर करते हैं तो ब्लॉग से चार्ट सब्सक्राइब लेकि फिर बाद में मेनत न करके वह छोड़ देते हो तो पैसा नहीं कमाना नगे तो उन्हें लगता है कि मैं पैसे कमाना यहां मुझ्किल है तो यहां पैसे कमाना ज्यादा मुझ्किल नहीं है अगर आप डेली 2-3 घंटे काम कर रहे हैं तो 2-3 महने में च्छा महने में पैस कमान स्टार्ट कर दोगे और आसानी से आप कम से कम 15-20 जाए तो आसानी से कमानी लोगों इसमें कोई वह नहीं है किसी प्रकार की गुंजाइद नहीं कि आप 15-20 जाए भी नहीं कमा सकते हो तो इतना कमा सकते हो आसानी अब मैं आपको step by step बताने जाओंगा जाओंगा कि ब ब्लॉगिंग के लिए क्या platform यूज करते हैं या फिर ब्लॉगिंग कैसे किया जाता है आप कैसे अपना ब्लॉग बना करके अपने ब्लॉग के जरिए फिल्ड में पाचान बना सकते हैं यह सारे चीज़े मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले अगर आप ब्लॉगर एक ब आपको आपके पास आइडिया नहीं है यह लोगों को नहीं पता होता कि उन्हें कहां किस टॉपिक पर बनाना है ब्लॉग आप इंटरनेट से आप बहुत सारे टॉपिक आपको मिल जाएंगे आप सर्च करेंगे बहुत मिल जाएंगे यह कि मेरा ब्लॉग बना रहे हो तो आप एक बाल उस पर थोला सा रिसर्च कर लें कि देखे एडसंस से जो पैसे मिलते हैं वो डिपन करते हैं ब्लॉग की सीपी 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 वी कीवर्ड कंटेंट इपन करती है तो आप कंटेंट ऐसा रखो कि जहां पर अच्छे आड आज रखें तो अच्छे आड के लिए में आप कंटेंट और गौन कि अच्छा कंटेंट के लिए। सार्च कर सकते हूं उसके हिसाब से आपना टॉपिक चूज कर सकते हो फिर ब्लॉगिं करने है तो आपको किवर्ड इस बहुत अच्छा तूल होता है बहां से आप से लाभा कुछते सकते हो नई समझ मेरा दो और कमेंट बाग में कमेंट कीजिएगा और या तो आप मुझे मैसेज करके डायेट पूर सकते हैं मैं आपको सब्सक्राइब कहां से आपको चूज करना है कि से लेट करना टॉपिक कहां से अच्छा-च्छा की वड़ आपको मिलेगा ठीक है इसके बारे मैं आपको बटा दूँगा और प्लाटफॉर्म होता है उसके बारे में बात करना तो अच्छा प्लाटफॉर्म क्या है तो लोग जाना चाहते हैं कि ब्लॉग कहां पर करें तो ब्लॉगिंग करने के लिए अगर आप एकड़म नए बंदे हैं आप पास बिल्पल नॉलेज नहीं है आप स्टार्टी कर रहा है अभी तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ब्लॉगर.com यूज करिए वो इसी है वहाँ कोई कोई कोस्टिंग नहीं किस तरह का पै वहाँ पर बहुत एजी भी है वो किसी तरह कोडिंग की जिवत नहीं होती है लेकिन क्या होता है WordPress थोड़ा सा कॉस्टली पढ़ जाता है वहाँ थोड़ा सा कोईश्मेंट परना पड़ता है वोस्टिंग खरेदना पड़ता है तमाम तरह की चीजे है जिस पर आपको सब्सक्राइब करते हैं हजा टेरजार रुपए तो आप WordPress की उसके जिए दाबेस्ट है WordPress और उसके लिए आपको उस्टिंग की जूरत पढ़ती है डोमेंग की जूरत पढ़ती है इस तरह की कोई भी रिक्रवंट हो तो आप हमें बता सकते हैं आप प्रवाइड करवाते है अब ही तो फिलामेंट होस्टिंग करवारे रहे हैं रुगों को अगर चाहिए तो आपको। में पढ़ती है लेकिना उसके लिए अब अप और विई उसकते हैं. आप विए gloss करते हैं Worvay ब्लॉगर जब आप यूज़ करते हैं तो आप यूज़ करते हैं तो आप यूज़ कर सकते हो लेकिन वर्ट्रेस दबेस्ट है और इसके लिए आप उसा से पहले जरुत पढ़ती है डोमेन नेम अब बात यहां कि डोमेन नेम क्या है डोमेन नेम वह एड्रेस होता है इंटरनेट पे जिसके मातेँ मसे लोग आप prod पहुंशते हैं आप कोई visitor होच या कऊई भी परस्ट आपको पहुंशता है तो आपकेम डोमेन नेम के मातेट वह एक तरहए का एड्रेस है जिसके माधन्स सो अपके ब्लोग पर आपके वëb side पर पहुंच्टे से थिह की एक बहुत बड़ा ब्लोग है उसका नाम है इह याउ डाट कॉंग तो लो जू ऊप का नाम है वह वह ने फिलाओग का एक्ड्रेस हैं तो इस तरह से किसी भी ब्लॉग का एक्ड्रेस होता है तो आपके भी प्लोग का एक एक्ड्रेस हो जाएगा इसके मात pedir हम से आप अपना कोना WhatsApp यहां ब्लॉग कर सकते हैं कुछ भी डालके आप यहां पर आप ब्लॉग बना सकते हैं आपको खरेदने की जुरूप पड़ती है तो अपना ब्लॉग डिजाइन करने की तो मैं आप लोग को बदा हुआ कि ब्लॉब की टिजाइन का जो पाउड होता है यह बहुत ही इंप्रॉटन पार्ट होता है किसी की ब्लॉग का तो आप लोग अपने ब्लॉग का डिजाइन इस तम सिंपल रखे एकदम अच्छा रखे इतना सिंपल हो कि कोई विजिटर अकर तो उसे बहुत बंगीना ना लगे कोड़के जाये ना इतना सिंपल हो कि यूजर आसानी से वहां पर पढ़ सके और आसानी से अच्छा भी लगे थोड़ा रुके वो एक पोस्ट पढ़ने है तो चार पोस्ट पढ़े ऐसा आप अपने ब्लॉक का डिजाइन रखिए कि लोग तो क्या करेगा वो चला जाएगा तो आप ऐसा रखिए कि विश्टर वहां थोड़ी तो रुके और रुक करके अपना आपके ब्लॉंग पर सर्च करें और भी चीजे देखें उससे जो और चीजे अच्छी लगे वो चीजे वो देखें विश्टर जितनी देदर आप ब्ल ब्लॉग का डिजाइन रखिए और ब्लॉग कभी बहुत भरकिला मत रखिए बहुत दार डिजाइन मता लिए और सबसे जरूरी चीज कि आप जब ब्लॉग अपना बनाए तो उसमें कुछ इंपोर्टेंट स्पेज होते हैं वो आप जरूर बनाएं जैसे कि अबाउट अस अबाउट उसका page बहुत जरूरी प्रेज होता है इसमें आप अपने बारे में या फिर अपने ब्लॉग के बारे में लिख सकते हैं तो आप जरूर रखिए उसके लाबाँेश़क तक समझत आतर चाहाई वसे इजैब करेद आपके signal को दूरी अर्षा कुर्स नहीं किरसे on कान कॉल तो पॉसिबर नहीं होता है लिए प्रोफर मेसेच्ज इमेल ये आज फेस्बुक हर जगह से अटेष मेरा होगा अटना जादा ब्लोग आपके लिए ब्लोगिंग ये ब्लोग के ब्लोग के आपको गंग शीज़ए नहीं तो सबसे बड़ी बात आती है कि आप पोस्ट डालेंगे, कंटेंट डालेंगे, क्या कंटेंट डाल रहे हैं तो आप कंटेंट हमेशा जो ही डालिए वो खुद से रखिए, यूनिक कंटेंट रखिए, ताकि कोहीं से कॉपी पेस्ट मत करिए क्यों कि देखिए क्या होता है कि गूगल भी ऐसे कंटेंट को मना करता है जो कॉपी राइट है अपने खुद के कंटेंट लिखिए बिंदास, अपने मन में जो आडिया आता है वो सब डारी ये बिंदास लिखिए और उसको पॉप्लिस करिए अपने ब्लॉक पर पोस्ट लिखना जब आप स्टार्ट करेंगे तो आप कोशिज करिए विदम वैल्यूवबल कंटेंट हो जिनके वैल्यू अच्छी हो जमें विश्टा जाड़ा अट्रेक्ट हो तो अच्छे अच्छे लिखिए तो जाइज ते बात है कि आपके विश् में तो जो घुता मत करीं बिल्कुर उसको एक बार में लिखिए शूंद करेंब बिकले माद क्रेंए है फिर बात आती है कि आपने ब्लॉग की मार्केटिंग कैसे करते हैं वुटे ही तो देखिए मार्केटिंग अपने ब्लॉग की एस इज़े द्राक्राद नेम की तरफ बहु होन फिंदास मार्केटिंग की एपने भॉहन की अपने ब्लॉग की जितनी मार्केटिंग एक ऐस अब्लॉग करें न ही अच्छा फाकर देद रिख tukem हे जगा अपना प्रेज बनाई है फेस्बूक पे ट्विटर पे गूगल पे हर जगा अपना पेज बनाई है और आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा वह और फिर जब आपका ब्लोग में कंटेंट भी आ गये ब्लोग के मार्केटिंग का भी हो गया अब एक बहुत खास सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है इसके बिना रैंकिंग बहुत कम आपके पास कंटेंट अच्छा है तो भी आपको दिक्कत नहीं है अब अगर अगर आपने अच्छा नहीं किया तो आप तो अगर थोड़ा भूत खराब है तो भी आप चला ले जाओगे अप Там सबसे अच्छा तरीका क्या होता है तो मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा आपको से आप क्या कर सकते हैं और फिर बात आती है कि अब आपका ब्लॉग बन गया आपका SEO को गया कंटेंट भी आपने लिखती डिजाइन भी आपने मुद्धा यह होता है कि पैसे कहां से आएंगे खही अब लॉगमें बनाया और इसलिए थे पैसे एकुछ और मैंने सारकों रचाक पूस्तर बताया नहीं तो अब मै आपको बताता हूँ कि ब्लॉग कि उस से आंतों पैसे कहां से आएंगे सबसे बेंदरी जरीया गया है कि पैसे कैसे आईगे तो देखिए ब्लोग जो आपको चलने लगता है जो आप उसके पर ट्रैकिक आ जाते हैं तो आपको हाँ पर एड लगाने के जिए पड़ती है जिनसे आपको पैसे देदें के लिए तो कई सारे एड़ोटाइजर हैं जो आप यूस कर सकते हम और ऐड के अलावा आ अप्रित अुछ पियर्परियश मार्केटिंग हो गया प्रोड़क्ट स्टर वो गया लिख कण्स pro सब्सक्रपारय के असना से हमघाए मेरा आ खantoor обड़ स्टो मार्केटिंग होता है दूसरों करते हैं Dakar प्रिक्रेट मार्केटिंग होता है पेड़ कंटेट आपको ब्लाग बहुत अच्छा चलता है लोग आपको पैसे देते हैं उनका कंटेट अपने वेबसाइट पर डालने के तो भी आप लोज कर सकते हैं इसके लाबा इमेल मार्टिंग इस तरह के बहुत सारे तरीके हैं अपने को ब्रॉडट चल कर सकते हैं लेकिन सबसे अच्छा तरीका जो होता है वो होता है एड लगाने का तो उसके लिए एड़स देट है बहुत सारे एडवटाइजर है याहू है और यहां के लाबा क्लिक् लेकिन सबसे अच्छा परता है तो आपको इससे प्रोड़ाम के लिए अप्ले करना पड़ेगा अपको उट्रस तो आपको ईससे लगाने कि जुड़त पड़ेगी अपने ब्लागने की सबसे ज़रुड़िँ चीजหेस बहुत ही बेतरी तरीका पैसे कमाने का आज की समय में बहुत सारे लोग यूज कर रहे हैं इंडिया में इंडिया के बाहर हर्च को यूज कर रहा है बहुत सारे लोग सीखना चाहते हैं इसको बहुत सारे लोग कर रहे हैं तो आपके लिए भी मैं इसे सजेस्ट करूंगा सबसे पहतरीन तरीका होता है इस वीडियो में मैंने आपको सिंपल इंफॉर्मेशन दी है व्लॉगिंग क्या है और व्लॉगिंग से पैसे कैसे कमाते हैं एड्सन्स क्या है लेकिन मैं खुद भी जानता हूं कि यह वीडियो मेरी पहली वीडियो है तो बहुत अच्छी नहीं बनी होगी तो यहाँ कई सारे टॉपिस छोटे भी है जैसे कि एड्सन्स किया है ड्सन्स कहां से मिलेगा फोई ठिक है और उसके अलाबां इसी ये कैसे होगा कि मैं जानता हुआ और थो वीडियो मैं जानता है हम थालोग की पास संवां चाल वीडियो में सब्सेश्च बताने वाला हुगा Origin कैसे कर अ था में यांवाथ से तो तीनों चीजिए एक साथ रखना पॉसबर नहीं हो पारा है तो मैं इस वीडियो में सिर ब्लॉकिंग रख रहा हूँ और इसके सेकेंड पार्ट में मैं कुछिस करूंगा यूट्यूब और अड्राट एक साथ आ जाएं अगर आता है तो ठीक है तो मैं यूट्यूब को औ जिस और स्क्राइब जिरू ही जेगा हमारे चैनल हों थैंक यू